सूप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, बच्चों आज हम अपने कक्षा में विलोम शब्द करेंगे बच्चों विलोम शब्द का अर्थ तो आप जान ही चुके हैं ऐसे शब्द जो एक दूसरे के उल्टे होते हैं या विप्रीत होते हैं उन्हें विलॉम शब्द कहते हैं बच्चों विलॉम शब्द में दिये गई शब्द का विप्रीत शब्द या विप्रीत अर्थ लिखते हैं जैसे कोई चीज छोटी होती है और कोई चीज बहुत बड़ी होती है तो छोटे शब्द का विलोम शब्द होगा बड़ा और बड़े शब्द का विलोम शब्द क्या होगा छोटा तो बच्चों इसी प्रकार से हमें सभी विलोम शब्द करने हैं तो चलिए बच्चों शुर से देखिए और सोचिए कि ये दोनों चित्र आपस में एक दूसरे से कैसे अलग हैं शाबाश बच्चों इस चित्र में एक चित्र गोरे बच्चे का है और एक चित्र काले बच्चे का है तो बच्चों ये दोनों शब्द एक दूसरे के विप्रीच शब्द हैं तो बच्चो गोरे शब्द का विलॉम शब्द क्या होगा काला गोरा काला आईए बच्चों अब हम दूसरा शब्द देखते हैं बच्चों दूसरा शब्द देखने से पहले इस चित्र को ध्यान से देखिए यहां पर दो मेज दिखाई दे रही हैं और बच्चों इसमें एक कार्टून मेज के नीचे खड़ा है और एक मेज के उपर खड़ा है तो बच्चों दोनों ही कार्टून एक दूसरे के विप्रीत खड़े हैं बच्चों इसका मतलब हुआ कि नीचे शब्द का विप्रीत शब्द या फिर विलॉम शब्द क्या होगा उपर नीचे उपर या हम कह सकते हैं उपर नीचे आईए बच्चों अब हम तीसरा शब्द करते हैं बच्चों इस चित्र में एक लड़की सो रही है और दूसरी लड़की जाग रही है तो बच्चों इसका अर्थ हुआ कि सोना और जागना एक दूसरे के विप्रीत शब्द हैं उल्टे शब्द हैं तो बच्चों सोना शब्द का विप्रीत या फिर विलॉम शब्द होगा जागना सोना जागना या फिर जागना सोना चलिए बच्चों अब हम चोथा शब्द करते हैं बच्चों देखिए यह चित्र हसने का दिखाई दे रहा है और यह चित्र रोने का तो बच्चों यह दोनों ही एक दूसरे के विप्रीत काम कर रहे है अर्थात एक हस रहा है और एक रो रहा है तो बच्चों हसने शब्द का विप्रीच शब्द होगा रोना और रोने का विप्रीच शब्द हसना यह दोनों शब्द एक दूसरे के उल्टे हैं चलिए बच्चों अब हम पांचमा शब्द करते हैं बच्चों देखिए यह चित्र रात का दिखाई दे रहा है क्योंकि यहाँ पर आसमान में चांद और तारे दिख रहे हैं और चांद और तारे रात को दिखाई देते हैं और बच्चों देखिए दूसरे चित्र में सूरज निकला हुआ है और तितलिया उड़ रही है तो बच्चों यह चित्र दिन का है बच्चों एक चित्र रात का है और एक चित्र दिन का है अर्थात बच्चों यह दोनों शब्द एक दूसरे के उल्टे शब्द है रात दिन दिन रात आईए बच्चों अब हम छटा शब्द करते हैं बच्चों इस चित्र में देखिए पेड कहां पर उगते हैं पेड धर्ती पर उगते हैं और बच्चों बादल कहां होते हैं इसका अर्थ हुआ कि धर्ती और आकाश एक दूसरे के विपीज शब्द हैं तो बच्चों धर्ती का विलोन शब्द होगा आकाश धन्यवाद बच्चों बच्चों आये अब हम विलोन शब्द का भाग दो करते हैं बच्चों देखिए इसमें सबसे पहले शब्द है उच बच्चों उच का विलोम शब्द या फिर विप्रित आर्थक शब्द होता है नीच उच नीच बच्चों इसके बाद दूसरा शब्द है स्वतंत्र और स्वतंत्र का विलोम शब्द होता है प्रतंत्र बच्चों स्वतंत्र शब्द का अर्थ होता है आजाद और प्रतंत्र शब्द का अर्थ होता है गुलाम तो इसलिए ये दोनों शब्द एक दूसरे के विप्रित शब्द है चलिए बच्चों, अब हम तीसरा शब्द करते हैं तीसरा शब्द है दुख बच्चों, दुख का विप्रीत आर्थक शब्द या फिर विलोम शब्द होता है सुख दुख, सुख चलिए बच्चों, अब हम चोथा शब्द देखते हैं चोथा शब्द है आदी और आदी शब्द का विप्रीत आर्थक शब्द होता है अंत आदी अंत आईए बच्चों अब हम पांचवा शब्द करते हैं पांचवा शब्द है पाप और पाप का विलोम शब्द होता है पुन्य पाप पुन्य आईए बच्चों अब हम छटा शब्द करते हैं छटा शब्द है चतुर और चतुर का विलोम शब्द होता है मुर्क बच्चों चतुर शब्द का अर्थ होता है चालाग या फिर बुद्धि मान वैक्ती और मुर्क शब्द का अर्थ होता है बुद्धि हीन वैक्ती इसलिए बच्चों ये दोनों शब्द एक दुसरे के विप्रीत है आईए बच्चों अब हम आगे के विलोम शब्द करते हैं बच्चों आप सभी वीडियो को ध्यान से देखिए और समझे बच्चों पहला शब्द है सजीव बच्चों सजीव शब्द का अर्थ होता है ऐसे व्यक्ति या जीव जो सांस ले सकती है तो बच्चों इस शब्द का विलोम शब्द होगा निर्जीव बच्चों निर्जीव का अर्थ होता है वह वस्तू जो सांस नहीं ले सकती इसलिए बच्चों ये दोनों शब्द एक दूसरे के विलोम शब्द है उल्टे शब्द है आईए बच्चों अब हम दूसरा शब्द करते हैं दूसरा शब्द है थंडा और थंडे शब्द का विलोम शब्द होता है गरम थंडा गरम बच्चों, अब है दुर्बल और दुर्बल शब्द का विलोम शब्द होता है सबल वह वेक्ति जो बहुत कम जोर है और सबल का आर्थ है जो ताकतवर होता है बच्चों अब शब्द देखिए लेना और लेना शब्द का विलोम शब्द होता है देना बच्चों अब शब्द आता है देशी और देशी शब्द का विलोम शब्द होगा विदेशी देशी शब्द अर्थात जो हमारे देश का है और विदेशी शब्द अर्थात जो दूसरे देश का है बच्चों अब शब्द है इमानदार और इमानदार का विलोम शब्द है बेइमान इमानदार बेइमान